ओम श्री परमात्मने नमः। श्री अष्टावक्र महागीता अठारवां प्रकरण, सूत्र 78। सर्वदा निर्भय और निर्विकार धीर पुरुष को कहाँ अंधकार, कहाँ प्रकाश है और कहाँ त्याग है, कहीं कुछ भी नहीं है। चित्त में वृत्तियाँ हैं, वासनाएँ हैं, कामनाएँ हैं। अनेक जन्मों में जो कुछ मिला है उस ही का संग्रहित नाम चित्त है। बुद्धि इनका सत तथा असत में विभाजन करती है। सुख दुख, लाभ हानि, प्रेम घृणा, हिंसा अहिंसा, प्रकाश अंधकार, त्याग ग्रहण आदि का विभाजन करती है, किंतु अस्तित्व में भिन्न कुछ भी नहीं है। वहाँ सब संयुक्त है। एक ही सिक्के के दो पक्ष की भांति हैं, जहाँ या तो दोनों रहेंगे या दोनों हटेंगे। एक को हटाने और दूसरे को बचाने को कोई उपाय नहीं है। यदि मृत्यु को हटा दिया जाए तो जन्म भी नहीं होगा। यदि बेईमानी हटा दी जाए तो ईमानदारी भी नहीं रहेगी। यदि घृणा हटा दी जाए तो प्रेम भी समाप्त हो जाएगा। यदि पाप नहीं होंगे तो ये मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे भी नहीं होंगे। यदि बीमारी नहीं होगी तो स्वास्थ्य भी नहीं होगा। यदि असाधु नहीं होंगे तो इन साधुओं को भी विदाई देनी पड़ेगी। ये सब संयुक्त हैं, एक दूसरे पर आश्रित हैं। एक को हटाकर दूसरे को बचाया ही नहीं जा सकता। यदि रावण को हटा दिया जाए तो राम की कहानी भी नहीं बनती, किंतु नैतिक व्यक्ति दोनों में भेद करता है। वह बुरे को हटाकर अच्छे को लाना चाहता है, वह अंधकार को हटाकर प्रकाश को लाना चाहता है। इसके विपरीत धार्मिक व्यक्ति सब कुछ ईश्वरीय समझकर दोनों को स्वीकार कर लेता है, जबकि ज्ञानी उस एक आत्मा को जानकर सर्वदा निर्भय और निर्विकार हो जाता है। उसकी यह भेद दृष्टि ही समाप्त हो जाती है। वह प्रकाश, अंधकार, ग्रहण, त्याग आदि में कोई भेद ही नहीं समझता। स्वभाव से जो होता है वह कर लेता है एवं सर्वदा परमानंद स्वरूप आत्मा में ही स्थित रहता है। सूत्र 79। अनिवर्चनीय स्वभाव वाले स्वभाव रहित योगी को कहाँ धीरता है, कहाँ विवेकिता अथवा कहाँ निर्भयता है। जहाँ भय है वहीं निर्भयता होती है, जहाँ मूढ़ता है वहीं विवेकता पैदा होती है, जहाँ व्याकुलता है वहीं धैर्य की बात सोची जाती है। किंतु योगी जिसने उस परम रस को जान लिया, सदा उसी में निमग्न रहता है, उसका स्वभाव अनिवर्चनीय हो जाता है। सभी द्वंद्वों से पार एक रस हो जाता है, उसका वर्णन नहीं किया जा सकता।
वह न सिद्धांतों में जीता है, न किसी मान्यताओं और परंपराओं में, न वह रूढ़ियों में जीता है, न आदतों में। उसके लिए यह कहना ही कठिन हो जाता है कि वह किस स्वभाव वाला है, क्योंकि वह स्वभाव रहित होता है। वह अपना कोई स्वभाव, कोई आदत बनाता ही नहीं। वह आत्मा के स्वभाव के अनुकूल चलता है, जिसे संसारी नहीं जान सकते। अज्ञानी ही नियम, संयम, मर्यादा, अनुशासन, सिद्धांत, कर्तव्य, विवेक आदि में बंध कर जीता है। ज्ञानी पूर्ण स्वतंत्रता का उपयोग करता है। वह इन क्षुद्र बंधनों से सदा मुक्त रहकर व्यवहार करता है, जिससे पहचानना कठिन होता है। सूत्र एट्टी। योगी को न स्वर्ग है, न नरक है, न जीवन मुक्ति ही है। इसमें बहुत कहने से क्या प्रयोजन, योगी की दृष्टि से कुछ भी नहीं है। भारतीय मनीषियों ने इस अध्यात्म पर जितना चिंतन, मनन एवं खोज की है, उतनी कोई धर्म नहीं कर सका है। ईसाई, यहूदी एवं मुस्लिम धर्म स्वर्ग नरक के आगे की बात नहीं कह सके। मुक्ति की उनकी कोई कल्पना भी नहीं है। उन्होंने ईश्वर को भी व्यक्ति मान लिया, वह आकाश में कहीं बिठा दिया, जहाँ से उसने सात दिन में सृष्टि का निर्माण कर दिया, वह वहीं से इसका संचालन कर रहा है। वह दंड भी देता है, पुरस्कार भी देता है, स्वर्ग भी और नरक में भी अपनी इच्छा से भेज देता है। वह दयालु भी है, क्षमा भी कर देता है। महावीर ने ब्रह्म जैसी शक्ति को मानने से इनकार कर दिया एवं आत्माओं को भी अनेक मान लिया, जबकि यह अनेकता मन के तल तक ही दिखाई देती है। आत्मज्ञान मन के तल से आगे की स्थिति है, जहाँ पहुंचकर सभी भिन्नताएँ समाप्त हो जाती हैं। मृत्यु के उपरांत केवल शरीर छूटता है, बाकी सूक्ष्म शरीर, मन, चित्त, अहंकार आदि सभी लेकर वह जीव आत्मा एक निश्चित अवधि तक अंतराल में भटकती रहती है। वहाँ अपने अहंकार एवं वासना आदि के कारण सुख दुख का अनुभव करती है। सरल आत्माएँ सुख एवं दुष्ट आत्माएँ दुख का अनुभव करती हैं। यही उनका स्वर्ग और नरक है। यह स्वर्ग और नरक चित्त की ही दशाएँ हैं, जो प्राथमिक चरण है। मुक्ति इनसे पार की अवस्था है। योग केवल आत्मा को ही मानता है। अष्टावक्र कहते हैं कि यह सृष्टि भ्रम है। स्वर्ग, नरक, जीवन मुक्ति सभी भ्रम है, जो अज्ञान के कारण, अहंकार एवं वासना के कारण प्रतीत होते हैं। अतः सभी मिथ्या हैं। स्वर्ग एवं नरक भी वासना ही है। जब वासना एवं अहंकार समाप्त हो जाते हैं तो केवल आत्मा ही शेष रहती है और वही सत्य है। अन्य सभी भ्रांतियाँ हैं। वासना एवं अहंकार से मुक्त पुरुष ब्रह्म ही है।
बीच की स्थिति स्वर्ग, नर्क आदि वासना का ही फैलाव मात्र है। यह कोई उपलब्धि नहीं है। संपूर्ण सृष्टि का आरंभ और अंत यही ब्रह्म है। जीवात्मा का यही सर्वोच्च शिखर है, यही मंजिल है। योग की यही मान्यता सर्वोपरि है। ओम शांति शांति शांति।